दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Dexona टैबलेट और Practin टैबलेट, जो बहुत सारे लोग जिनका वज़न किसी और वजह से नहीं बढ़ रहा है, बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करने लगे हैं। उसके अलावा बहुत सारे लोग जिनको जॉइंट्स पेन की प्रॉब्लम है, आर्थराइटिस का प्रॉब्लम है, वात का प्रॉब्लम है, वो लोग भी किसी के कहने पर कुछ खुद को वैद्य बताने वाले, खुद को हकीम बताने वाले ऐसे लोगों से गोलियों की पूड़ियों में गोलियां जो है वो ले रहे हैं, वो भी एक तरह का स्टेरॉइड ही है। और कुछ नौजवान, हमारी युवा पीढ़ी जो जिम में जाया करती है वज़न बढ़ाने की, हेल्थ बनाने के लिए, वो लोग भी जो है वो जिम ट्रेनर से बोलो या ऑनलाइन बोलो, बहुत सारे प्रोटीन का इस्तेमाल कर रहे हैं और उसके भी उन्हें बाद में साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल रहे हैं। तो इससे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उसमें भी बहुत सारे स्टेरॉइड मिले हुए हैं। तो आज हम Practin Dexona के साथ में स्टेरॉइड से होने वाले साइड इफ़ेक्ट और स्टेरॉइड से क्या क्या फ़ायदे भी हो सकते हैं और क्या क्या नुकसानात हो सकते हैं, इसके बारे में इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो आप आखिरी तक हमारे वीडियो में बने रहें। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि हम इससे हेल्थ से रिलेटेड और हेल्थ वर्कर्स को गाइडेंस करने वाले वीडियोस लाने वाले हैं। तो आप ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, अगर बात करें Dexona और Practin की, बहुत सारे लोग इसे वज़न बढ़ाने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इसमें दो टैबलेट है, एक Dexona जो सफ़ेद कलर की है और एक जो है Practin. Practin जो टैबलेट है, पहले अगर उसके बारे में बताएं तो Practin टैबलेट में जो कंटेंट है वो है साइप्रोहेप्टेडिन। और साइप्रोहेप्टेडिन के बारे में हमने हमारे पिछले वीडियो साइपोन के बारे में जो वीडियो था उसमें बताया कि साइप्रोहेप्टेडिन क्या है, किस काम में आता है। चूँकि यहाँ पर ये एडल्ट लोग ले रहे हैं, बड़े लोग ले रहे हैं, साइपोन ड्रॉप में हमने बच्चों के बारे में कवर किया है। अब यहाँ पे बड़े लोगों में साइप्रोहेप्टेडिन से क्या क्या नुकसान हो सकते हैं इसके बारे में बात करते हैं। साइप्रोहेप्टेडिन वैसे तो बहुत अच्छा ड्रग है, भूख खुलने के लिए आप ले सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा दिनों तक ना ले, लॉन्ग टर्म ना ले, और लेने से पहले एक बार अपने डॉक्टर्स की सलाह ज़रूर ले लें, क्योंकि कई जगह पर ऐसा है जहाँ पे साइप्रोहेप्टेडिन जो है कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है, नहीं लेना चाहिए। लेकिन फिर भी अगर आप ले रहे हैं और अगर आपको इसमें से कोई साइड इफ़ेक्ट अगर दिखता है तो आप तुरंत बंद कर दें। जैसे विजुअल डिस्टर्बेंस सबसे पहला साइड इफ़ेक्ट बताया हुआ है, मतलब धुंधला धुंधला दिखना, नज़र के अंदर जो आंखों की रोशनी है उसके अंदर परेशानी आना, बहुत ज़्यादा कमज़ोरी आना, यूरिन में प्रॉब्लम आना और घबराहट होना, कई बार धड़कन बढ़ जाना, किसी किसी को बीपी कम होने की शिकायत जो है साइप्रोहेप्टेडिन से हो जाती है।
किसी किसी को जो है नर्वस साइकेट्रिक प्रॉब्लम शुरू हो जाते हैं, मतलब बड़बड़ करना, नींद नहीं आना, बेचैनी होना, किसी किसी को कान में से आवाज़ आना शुरू हो जाती है। तो अगर ऐसे कुछ सिम्टम अगर आपको दिखते हैं तो आप साइप्रोहेप्टाडिन तुरंत बंद कर दें, वरना आप साइप्रोहेप्टाडिन ले सकते हैं। Dexona Practin के अंदर जो Practin टैबलेट है आप उसको ले सकते हैं। लेकिन हमारा ये वीडियो बनाने का मेन मकसद है जो Dexona है ये एक स्टेरॉइड है। स्टेरॉइड हमारे बॉडी को कुछ मात्रा में ज़रूर डेली लगता है और इसकी जो है रिक्वायरमेंट जो हमारे बॉडी को स्टेरॉइड लगता है वो हमारी बॉडी को जो है वो एड्रेनल ग्लैंड बोल के गदूद रहती है किडनी के ऊपर में, वो जो है कॉर्टिकोस्टेरॉइड जो है बनाती है, सेक्रेट करती है ब्लड में। और वो जो कॉर्टिकोस्टेरॉइड है हमारे बॉडी को जो भी ज़रूरत रहती है उसके हिसाब से जो एड्रेनल ग्लैंड है वो कॉर्टिकोस्टेरॉइड हमारे बॉडी के लिए बनाती है। बात करें अगर कॉर्टिकोस्टेरॉइड जो मैनुअली हम लोग देते हैं टैबलेट फॉर्म में, इंजेक्टेबल फॉर्म में, तो ये जो है बहुत सारे बीमारियों के लिए डॉक्टर देते हैं। इसमें बहुत सारे ग्रुप होते हैं। कॉर्टिकोस्टेरॉइड के अंदर जो है आपने नाम सुना होगा मिथिल प्रेडनिसोलोन का, हाइड्रोकॉर्टिसोन जो प्राइमाकॉर्ट इंजेक्शन के नाम से आता है। उसके अलावा जो है बीटामेथासोन है जो बेटनेसोल, बहुत सारे लोग बेटनेसोल का टैबलेट का नाम जानते हैं। उसी तरह से एक आता है डेक्सामेथासोन, सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला स्टेरॉइड वही है। खासकर कोविड के टाइम पे अभी 2 साल से तो शायद ही कोई ऐसा शख्स होगा, कोई भी ऐसा बंदा नहीं होगा जिसने डेक्सा का नाम ना सुना हो। डेक्सा हो गया, मिथिल प्रेडनिसोलोन, ये लाइफ सेविंग ड्रग बोल के WHO ने सारे देशों के अंदर जो है डेक्सामेथासोन इंजेक्शन टैबलेट ये जो है निमोनिया कोरोना के अंदर जो है दिया गया है। इसके अलावा जो है स्टेरॉइड अस्थमा में भी दिया जाता है, एलर्जिक रिएक्शन खुजली वगैरह में दिया जाता है। उसके अलावा मेनिंजाइटिस, अगर बुखार की वजह से या किसी वजह से दिमाग पे सूजन हो गई, वहाँ पर भी स्टेरॉइड दिया जाता है। बहुत सारे जो है ऑटो इम्यून डिसीज़ है जो है रूमेटॉइड आर्थराइटिस वगैरह, इसके अंदर भी स्टेरॉइड का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन स्टेरॉइड के जितने फ़ायदे हैं उससे कहीं कहीं ज़्यादा गुना जो है उसके नुकसानात भी है। तो सबसे पहला जो साइड इफ़ेक्ट है उसका है वो है Cushing syndrome. क्या होता है, स्टेरॉइड लेने के बाद में बॉडी के अंदर एक अजब प्रकार की सूजन आना शुरू हो जाती है। चेहरा जो है आपका एकदम सूज जाएगा, पेट जो है वो सूजन, पेट पे सूजन आ जाएंगी और जबकि हाथ और पैर आपके बारीक होना शुरू हो जाएंगे। तो ये एक तरह का सिंड्रोम है, इसे Cushing syndrome कहा जाता है। तो ये एक साइड इफेक्ट स्टेरॉइड का बहुत कॉमन देखने में आता है कि चेहरा बहुत ज़्यादा सूज रहा है और जो है तो पैर बारीक हो रहे हैं, पेट भी सूज रहा है। तो स्टेरॉइड का सबसे पहला एक साइड इफेक्ट ये है। दूसरा साइड इफेक्ट ये है कि स्टेरॉइड जो है वो हमारे बॉडी के इम्यूनिटी सिस्टम को जो है सप्रेस करते थे, इम्यूनिटी सिस्टम को जो है कम कर देते हैं, हमारी इम्यूनिटी को कमज़ोर बना देते हैं। तो इसकी वजह से क्या होता है कि हमें बार बार इन्फेक्शन होना शुरू हो जाता है। अगर आप कोई वायरल का पेशेंट है उसके बाजू में चले गए तो आपको उसका वायरस का अटैक हो जाएगा। आपको बार बार जो है वो यानी जितने भी है, बहुत सारे लोगों को अगर टीबी वाले के पास बैठ गए, ट्यूबरकुलोसिस वाले के कांटेक्ट में आ गए, नॉर्मली बहुत सारे लोग टीबी ट्यूबरकुलोसिस वाले कांटेक्ट में आते हैं, लेकिन उनकी इम्यूनिटी क्या करती, वो ट्यूबरकुलोसिस के जो कीटाणु से उनको बचा देती। लेकिन जो स्टेरॉइड लेने वाले टैबलेट है उनकी इम्यूनिटी इतनी डिस्टर्ब हुई भी रहती कि अगर आप कोई भी अगर ऐसे एक्यूट बीमारी वाले मरीज़ के पास बैठ गए या उनके कांटेक्ट में आ गए तो आप फिर बच नहीं सकते, क्योंकि आपने आपकी इम्यूनिटी जो है स्टेरॉइड की वजह से ख़राब कर दी। तीसरा जो कॉमन साइड इफेक्ट जो देखने में आता है वो Osteoporosis, यानी हड्डियों में ठिसुरता आ जाना। बहुत सारे लोगों मैंने प्रैक्टिकली भी देखा, जो नौजवान हमारे जो है वो जिम प्रोडक्ट इस्तेमाल करते हैं, ऑनलाइन बताए, ऑनलाइन जो है या फिर जिम ट्रेनर से बगैर डॉक्टर की सलाह के जो है वो प्रोटीन पाउडर वगैरह ले लेते हैं, तो 100% ऐसा अंदेशा है कि उसमें स्टेरॉइड मिला होता है। और वो लेने के बाद में बहुत सारे नौजवान मैंने देखा, प्रैक्टिकली मैंने 2-3 केस ऐसे देखा कि उनको Osteoporosis की वजह से Spontaneous fracture हो गया, बैठे बैठे थे अचानक लचक आ गई और पैर फ्रैक्चर हो गया या कहीं और फ्रैक्चर हो गया। तो स्टेरॉइड का सबसे यानी डेंजर एक साइड इफेक्ट ये भी है कि आपको Osteoporosis हो जाएगा, आपकी हड्डियों में एकदम ठिसुरता आ जाएंगी और आपके जो बोन है, जो हड्डियाँ है, वो उतने स्ट्रांग नहीं रहेंगे जितने आपके स्ट्रांग पहले थे। तीसरा एक और साइड इफेक्ट ये है कि स्टेरॉइड की वजह से अल्सर की शिकायत भी हो सकती है, यानी गैस्ट्राइटिस हो सकता है आपको, एक साइलेंट एसिडिटी बढ़ते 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 कहीं ना कहीं आपके पेट में ब्लीडिंग चालू हो सकती है, तो उसके तरफ भी आपको ध्यान देना है। उसके अलावा स्टेरॉइड का एक साइड इफेक्ट ये भी है कि आपको जो है सूजन आ सकती है, आपके किडनी और लीवर पे भी इसका इफेक्ट हो सकता है। और अगर हम स्टेरॉइड की अगर बात करें तो उसके साइड इफेक्ट के अंदर हमें ये भी देखने को मिल सकता है कि स्टेरॉइड की वजह से क्या होता है कि लगातार आप स्टेरॉइड ले रहे हैं और उसकी वजह से जो है आपके आंखों के अंदर जो है कैटरेक्ट, जिसे मोतियाबिंद कहा जाता है, ये मोतियाबिंद की शिकायत भी आपको हो सकती है। इसी तरह से आंखों की और एक बीमारी है ग्लाइकोमा, वो भी एक बीमारी आंखों के लिए ख़तरनाक है, आंखों की ख़तरनाक बीमारी है। लगातार स्टेरॉइड लेने वालों को ग्लाइकोमा की बीमारी भी के अंदर ग्लाइकोमा की बीमारी भी पाई गई है। तो आपको स्टेरॉइड जो अगर कोई ले रहा है तो मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि आप स्टेरॉइड लेना तुरंत बंद कर दे। लेकिन बंद करना मतलब डायरेक्ट भी बंद नहीं करना है। देखिए स्टेरॉइड जो है, मैंने जैसा बताया कि हमारे बॉडी को जो है स्टेरॉइड की डेली ज़रूरत होती है। डेली हमारे बॉडी के अंदर स्टेरॉइड ब्लड के अंदर ज़रूरी है, ताकि हमारे बॉडी के अंदर बहुत सारे जो है ज़रूरी जो है काम का ज़रूरी फंक्शन जो है वो उसके ज़रिए से हो सके। तो होता क्या है, जब हम बाहर से स्टेरॉइड लेना चालू करते तो जो हमारा ब्रेन है वो जो गुदूद को कंट्रोल करता है, एड्रेनल ग्लैंड हो गया, पिट्यूटरी ग्लैंड बोलकर एक ग्लैंड रहती है, मास्टर ग्लैंड जो ब्रेन में रहती है, उसके ज़रिए से पूरी बॉडी हमारी कंट्रोल होती है। तो क्या होता है कि जब हम बाहर से स्टेरॉइड लेना शुरू करते हैं तो एड्रेनल ग्लैंड जो हमारे बॉडी को स्टेरॉइड देती है वो क्या करती है, अपना काम करना 3 महीने से 1 साल तक बंद कर देती है। वो अपसेट हो जाती है, मतलब उसको लगता है कि भाई ठीक है, ये होशियार चाले कर रहा है, बाहर से स्टेरॉइड ले रहा है ना, तो मैं ज़रा आराम कर लूँ, यानी वो स्टेरॉइड बनाना बंद कर देती है। तो हम क्या करते हैं कि अगर अचानक अगर स्टेरॉइड बंद कर देते हैं तो हमारे बॉडी को जो लगने वाले स्टेरॉइड है, क्योंकि एड्रेनल ग्लैंड तो अभी स्टेरॉइड बना नहीं रही, तो वो क्या होता है कि फिर स्टेरॉइड की जो हमारे बॉडी को ज़रूरत है वो स्टेरॉइड नहीं मिलने की वजह से हमारे को फिर withdrawal symptom, steroid withdrawal symptom देखने में आते हैं। उसके अंदर मेन जो है अचानक से थकान आ जाना, बुखार आ जाना, कमज़ोरी लगना और जो है मस्कुलर पेन होना, बहुत ज़्यादा बॉडी में दर्द होना, खास करके हमारे कंधे हो गए, शोल्डर हो गए, आर्म हो गए, हमारे थाई मसल हो गए, इसमें बहुत ज़्यादा दर्द होना, क्रैम्प आना, वीकनेस लगना और जो है बहुत ही ज़्यादा यानी खुद को जो है गला हुआ महसूस करना, ये चीज़ें विड्रॉल सिम्टम के अंदर देखा गया है। तो अगर आप स्टेरॉइड ले रहे हैं तो इससे अचानक बंद ना करें, उसको डॉक्टर की सलाह अनुसार अगर आप एक गोली ले रहे हैं तो आधी आधी करिए कुछ दिन तक के, फिर एक दिन आठ लीजिए, फिर हफ्ते में 2 बार लीजिए। इस तरह से टैपिंग डोज करते हुए धीरे धीरे उसका डोज कम करते हुए स्टेरॉइड बंद करें। दोस्तों, हमने जाना कि स्टेरॉइड के कितने साइड इफ़ेक्ट है। यकीनन स्टेरॉइड जो है एक लाइफ सेविंग ड्रग है, एक ज़िंदगी बचाने वाली दवा है, लेकिन उसके साथ ही ज़िंदगी को बर्बाद करने वाली भी दवा है। तो आज के दौर में जहां हमें इम्यूनिटी की सख्त ज़रूरत है, हम viruses, fungal, bacteria, allergens, parasites, आज हम इससे घिरे हुए हैं। एक वायरस नहीं जा रहा है तो दूसरा वायरस आ रहा है। हम लोग यानी बीमारियों से सारी जो है इंसानियत जो है परेशान है। ऐसे हालात में हमें इम्यूनिटी बढ़ाने की ज़रूरत है, ना कि इम्यूनिटी कम करने की। तो जो लोग स्टेरॉइड ले रहे हैं किसी भी फॉर्म में, चाहे आप हालात बनाने के लिए जो हमारे नौजवान हैं वो इंजेक्शन ले रहे हैं, बहुत सारे लोग जो है वो डेका ड्यूराबोलन हो गया या बहुत सारे स्टेरॉइडल इंजेक्शन हैं, बहुत सारे मार्केट में हैं। जो जिम जाने वाले जो नौजवान हैं वो इंजेक्शन जो है एनाबॉलिक स्टेरॉइड जिसे कहा जाता है, वो इंजेक्शन फॉर्म में जो स्टेरॉइड ले रहे हैं। बहुत सारे एथलेटिक जो भर्ती कर रहे हैं वो भी स्टेरॉइड ले रहे हैं और बहुत सारे जो है लेडीज़ वो जो है वो भी स्टेरॉइड जो है वज़न बढ़ाने के लिए ले रहे हैं। तो मैं चाहूँगा कि हमारे पास में अगर हालात आपको बढ़ाना है, वज़न बढ़ाना है, स्टेरॉइड के अलावा भी बहुत सारे ऑप्शन हैं। आप जो है अपने दिनचर्या को चेंज कीजिए, जो डेली रूटीन है उसको चेंज कीजिए, नींद भरपूर लीजिए, बैलेंस डाइट लीजिए और बहुत सारे आयुर्वेदिक में हर्बल प्रोडक्ट में ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट है जिससे हम, अगर आपको ज़रूरत है तो हम लोग वज़न वगैरह उस हिसाब से बढ़ा सकते हैं, लेकिन आप स्टेरॉइड की तरफ ना जाए। इससे लेने के पहले आप एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। और अगर इसे बंद भी, अगर जो लोग ले रहे हैं स्टेरॉइड, अगर उन्हें बंद भी करना है तो वो बंद करने के पहले भी एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर सलाह ले, ताकि उसके विड्रॉल सिम्टम ना हो और जो हमें फ़ायदा होना चाहिए था अभी तक के, उसका हमें उल्टा बहुत ज़्यादा नुकसान देखने को मिले। कई बार मैंने देखा, खासकर हमारे एरिया में जहाँ मैं प्रैक्टिस करता हूँ, बहुत सारे लड़के ऐसे जो बहुत ज़्यादा दुबले हैं, कमज़ोर है, माँ बाप को उनकी शादी की चिंता सता रही है, शादी की फ़िक्र सता रही है कि भाई रिश्ते आ रहे हैं लेकिन बच्ची बहुत कमज़ोर है तो रिश्ते वापस जा रहे हैं। इधर उधर से कोई सजेस्ट कर देता है कि Practin और Dexona आप शुरू कर दो, वो शुरू भी कर देते हैं। जब उनका काम पूरा हो जाता है, ऐसा लगता है कि बच्ची फूल गई है, अचानक स्टेरॉइड बंद कर देते। बंद करते बाद में उनको क्या होता है कि फिर सीवियर एक्ने यानी पिंपल्स आना शुरू हो जा रहे हैं, चेहरे पे स्ट्रेच मार्क आना शुरू हो जा रहे हैं, या कहीं अननेसेसरी हेयर जो है जहाँ पे बाल नहीं आना चाहिए वहाँ पे बाल आ जा रहे हैं, चेहरे पे बाल आना शुरू हो जा रहे हैं, ऐसे साइड इफेक्ट भी देखने को मिले हैं। तो आप एक तो स्टेरॉइड शुरू ही ना करें, और अगर कोई ले रहा है तो हमारा व्हाट्सअप नंबर भी दिया हुआ है, हम आपको गाइड कर सकते हैं कि उसे किस तरह से बंद करना है। लेकिन शुरू मैं तो यही चाहूँगा कि आप स्टेरॉइड शुरू ही ना करें। अगर जो लोग ले रहे हैं तो उसे अचानक हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, और अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे शेयर और लाइक ज़रूर कीजिए। हमारा अगला वीडियो इंजेक्शन टीटी के बारे में आने वाला है कि इंजेक्शन टीटी कब लेना चाहिए, क्यों लेना चाहिए, क्या ये हर 6 महीने में लेना ज़रूरी है, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो अपडेट के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। बाय।